चीन में थर्मल कोयले के आयात में कमी की संभावनाएँ। चीन में इस साल अब तक की सबसे बड़ी कमोडिटी स्टोरी थर्मल कोयले की मांग रही है। दुनिया के सबसे बड़े आयातक ने पहली छमाही में रिकॉर्ड शिपमेंट देखी है। कमोडिटी विश्लेषक केपलर द्वारा संकलित आंकड़ों के अनुसार, मुख्य रूप से बिजली पैदा करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले समुद्री बाजार से थर्मल कोयले का चीन का आयात साल के पहले छह महीनों में एक सौ अड़सठ दशमलव सात तीन मिलियन मीट्रिक टन था, जो 2023 की इसी अवधि में एक सौ पचपन दशमलव पाँच एक मिलियन से आठ दशमलव पाँच परसेंट अधिक है। यह चीन के इतिहास में सबसे मजबूत पहली छमाही थी और दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था को 2024 में कोयला आयात के लिए एक और रिकॉर्ड वर्ष की ओर ले जाती है। हालांकि, कुछ संकेत हैं कि समुद्री थर्मल कोयले के लिए चीन की भूख कम हो सकती है, जिससे संभावना बढ़ जाती है कि 2024 की दूसरी छमाही पहली छमाही की तुलना में कमजोर होगी। JULY में थर्मल कोयले का समुद्री आयात उनतीस दशमलव छह छह मिलियन टन रहने का अनुमान केपलर ने लगाया है, जो जून के उनतीस दशमलव चार चार मिलियन टन से थोड़ा अधिक है, लेकिन प्रति दिन के आधार पर दो दशमलव पाँच परसेंट कम है। वर्ष के पहले सात महीनों के लिए वृद्धि दर पहली छमाही में देखी गई आठ दशमलव पाँच परसेंट से घटकर सात दशमलव एक परसेंट रहने की उम्मीद है। समुद्री थर्मल कोयले की चीन की मांग में कमी के प्रमुख कारण हैं। घरेलू उत्पादन में सुधार, चीन के घरेलू उत्पादन में उछाल आया है। जून में चीन के कोयला उत्पादन में वृद्धि हुई, जो चार सौ पाँच दशमलव तीन आठ मिलियन टन पर पहुंच गया, जो 2023 में इसी महीने से तीन दशमलव छह परसेंट अधिक था। बिजली उत्पादन में कोयले की हिस्सेदारी में कमी, चीन के बिजली उत्पादन में कोयले की हिस्सेदारी घट रही है। आधिकारिक आंकड़ों से पता चलता है कि जून में थर्मल उत्पादन में सात दशमलव चार परसेंट की गिरावट आई है, जो मई में चार दशमलव तीन परसेंट की गिरावट को और बढ़ाती है। जलविद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों से उत्पादन में वृद्धि हो रही है। जलविद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा का बढ़ता उपयोग मई में इक्कीस दशमलव चार परसेंट की वृद्धि के बाद जून में जल विद्युत में चवालीस दशमलव पाँच परसेंट की वृद्धि हुई। पवन और सौर ऊर्जा में भी वृद्धि हो रही है। अब सवाल यह उठता है कि क्या चीन की कम मांग के परिणामस्वरूप एशिया के मुख्य समुद्री थर्मल कोयले के ग्रेड की कीमतें काफी कम हो जाएंगी।
इसका उत्तर जरूरी नहीं है, क्योंकि चीन द्वारा नहीं लिया जाने वाला कोई भी कोयला अन्य देशों द्वारा खरीदा जाता है, खासकर तब जब कीमतों में कुछ गिरावट आती है। इंडोनेशिया चीन का सबसे बड़ा थर्मल कोल आपूर्तिकर्ता है। 19 जुलाई को समाप्त सप्ताह में यह बावन दशमलव सात दो डॉलर प्रति टन पर बंद हुआ, जो पिछले सप्ताह के बावन दशमलव सात शून्य डॉलर से थोड़ा ऊपर था, लेकिन यह पिछले साल सितंबर के बाद से सबसे कम कीमत थी। अन्य एशियाई देशों ने समुद्री थर्मल कोयले के आयात में तेजी लाई है। 2024 के पहले सात महीनों में वियतनाम का आयात 26.48 मिलियन टन था, जो पिछले साल की इसी अवधि से 44 परसेंट अधिक है। दुनिया के दूसरे सबसे बड़े कोयला आयातक भारत में इस साल के पहले सात महीनों में एक सौ चार दशमलव आठ एक मिलियन टन थर्मल कोयले की आवक देखी गई, जो पिछले साल की इसी अवधि से चौदह दशमलव नौ परसेंट अधिक है। केपलर के अनुसार तीसरे सबसे बड़े खरीदार जापान में जुलाई में थर्मल कोयले का आयात बढ़कर दस दशमलव आठ नौ मिलियन टन हो गया, जो जून के सात दशमलव शून्य पाँच मिलियन से अधिक है और जनवरी के बाद से सबसे अधिक है।